Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 18। The list price of a table fan is rupees 480। तो लिस्ट प्राइस दे दिया है एक टेबल फैन का, वो है आपका 480 रुपीज़। लिस्ट प्राइस का मतलब होता है मार्क्ड प्राइस, मतलब MP, and it is available to a retailer. अब कह रहा है कि इतने प्राइस पर अब वो एक रिटेलर को अवेलेबल है 25% डिस्काउंट दे करके, ठीक है। For how much should a retailer sell it to gain 15%। अब बताइए कितने में रिटेलर को फिर से, मतलब रिटेलर को कितने में बेचना चाहिए कि उसे 15% का गेन हो। मतलब यहाँ पर एक्चुअली क्या कर रहा है, मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ फ्लो डायग्राम। तो आपके पास यहाँ पर एमपी है और एमपी है आपका 480 रुपीज़, ठीक है। ये आपका है क्या है, ये आपका है लिस्ट प्राइस। लिस्ट प्राइस को ही मैं बोल रहा हूँ एमपी, और मार्केट प्राइस ही होता है, दोनों सेम मीनिंग के रूप में क्या होते हैं, यूज होते हैं। अब ये इस एमपी को फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव परसेंट के डिस्काउंट पर मिल जाता है रिटेलर को। तो ये जो 25% डिस्काउंट करेंगे, 25% का डिस्काउंट यदि करेंगे तो मिलेगा हमें एसपी, और ये जो एसपी मिलेगा वो इक्वल होगा CP of the table fan for the retailer. मतलब रिटेलर के लिए वो सीपी के जैसा होगा क्योंकि वही खरीद रहा है। तो 25% डिस्काउंट देंगे तो जो एसपी होगा यही एसपी बराबर होगा सीपी के फॉर रिटेलर। ये बात आपको याद रखनी चाहिए। और जो भी यहाँ पर आएगा सीपी, अब यहाँ पर हमें चेक करना पड़ेगा कि 15% गेन के लिए, 15% गेन के लिए हमें कितने में बेचना होगा, मतलब एसपी क्या होगा फिर से, अब ये निकालना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं, यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो पहले यहाँ पर एमपी दे चुका है, तो given, given that MP of the table fan ये दे दिया आपका 480 रुपीज, ठीक है। अब यहाँ पर निकाल लेंगे हम SP, SP of the table fan, selling price क्या होगा ऑफ the table fan. तो आपको ये फार्मूला पता है, जब एसपी दिया हो और डिस्काउंट परसेंट दिया हो, सॉरी एमपी दिया हो और डिस्काउंट परसेंट दिया हो, तो एसपी कैसे निकालते हैं। तो एसपी निकालते हैं इस तरीके से कि मार्क्ड प्राइस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पर 100 में से डिस्काउंट परसेंट माइनस करके और डिवाइड कर देते हैं 100 से, ठीक है। इसी फार्मूले का यूज करते हैं। तो एमपी कितना हो गया यहाँ पर 480 मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ 100 माइनस डिस्काउंट परसेंट करना है, मतलब कि 25% माइनस कर देना है, तो 100 माइनस 25 अपान 100, तो ये आ जाएगा आपका 480 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा 75 अपान ये हो जाएगा 100। देखिए जीरो जीरो कैंसिल हो गया, टू फाइव जा टेन हो जाएगा और ये टू टू जा फोर एंड टू फोर जा एट, फाइव वन जा फाइव और ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। तो फिफ्टीन से ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, यहाँ पर आएगा फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी का जीरो सिक्स करीबन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, थर्टी एंड सिक्स थर्टी सिक्स, मतलब आ गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। तो ये जो आया है ना वो एसपी ऑफ द टेबल है जो सीपी के रूप में यूज होगा किसके लिए, रिटेलर के लिए, क्योंकि रिटेलर जो है इतने में ही जो एसपी ऑफ द टेबल है उतने में खरीद रहा है। तो यहाँ लिख देंगे since, since SP of the table fan is equal to CP of the table fan for the retailer, for the retailer. Retailer के लिए ऐसा है, इसलिए क्या होगा, so CP, CP, uh, for the retailer equal to हो जाएगा कितना, three hundred sixty rupees, three hundred sixty rupees, ठीक है। तो ये हमारा आ गया सीपी फॉर द रिटेलर। अब यहाँ पर गेन परसेंट भी दिया हुआ है, तो सिंस यहाँ पर दिया हुआ है गेन परसेंट इक्वल टू कितना, फिफ्टीन परसेंट। तो ये बताइए अब सीपी हमें पता है रिटेलर, रिटेलर के लिए जो सीपी है वो है three sixty rupees table fan का, और गेन परसेंट इतना हो रहा है, तो एसपी कितना होगा, सेलिंग प्राइस। तो so SP of the table fan, SP of the table fan for the retailer, for the retailer, ठीक है, कितना होगा, एसपी होगा CP multiplied by hundred plus gain percent upon hundred, ठीक है। तो यहाँ पर सीपी कितना है, three hundred sixty rupees into hundred plus gain हो रहा है आपका फिफ्टीन परसेंट ठीक है, अब सॉल्व कर लेंगे इसी को तो हमें मिल जाएगा अपना आंसर। तो थ्री सिक्सटी इंटू यहाँ पे हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन अपान ये हो जाएगा हंड्रेड, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, टू फाइव टेन हो गया और ये टू से हो जाएगा तो टू वन जाए एटीन हो जाएगा, फाइव वन फाइव यहाँ हो जाएगा, फाइव टेन एंड फाइव थ्री फिफ्टीन। तो ये एटीन ट्वेंटी थ्री कितना होता है, एटीन थ्री जा कितना होता है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का फोर फाइव एटीन टू जा thirty six, thirty six and four forty one, ये अब क्या हो गया four hundred fifty fourteen rupees. And this is the S P of the table for the retailer. इसका मतलब हम ले सकते हैं कि hence, hence the retailer, hence the retailer should, should sell the table fan at 414 rupees to gain, to gain 15%. This is your right answer. Okay, यदि आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि आपको ऐसे वीडियोज मिलते रहेंगे। और यदि आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर ही दिया है तो thank you so much for watching, bye.